brain stroke ये एक ब्रेन की ऐसी कंडीशन होती है जिसमें हमारा ब्रेन का कुछ हिस्सा डाई हो जाता है, यानी मर्त हो जाता है, क्योंकि इस हिस्से को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, ना ऑक्सीजन मिल पाता है, ना इसमें एनर्जी मिल पाती है। इस कंडीशन में वो हिस्सा मर्त हो जाता है, जिसकी वजह से हमें देखने को मिलता है या तो मोस्टली हमें पैरालिसिस हो जाता है, लकवा मार जाता है। इसका होने का दो मुख्य कारण हैं, hemorrhagic stroke और ischemic stroke. जो hemorrhagic stroke होता है इसके अंदर जो ब्लड की जो आर्टरीज हैं हमारे ब्रेन के अंदर वो रैप्चर हो जाती है, टूट जाती हैं, फट जाती है। ये मुख्य कारण है, क्योंकि इसके अंदर ब्लड प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से वो आर्टरीज फट जाती हैं, या फिर ये एन्यूरिज्म हो जाए। एन्यूरिज्म एक ऐसी कंडीशन होती है कि जो ब्लड वेसल्स हैं गुब्बारे की तरह फूल जाती हैं, वहाँ से कमज़ोर हो जाती हैं, इस वजह से भी वो फट जाती हैं। या किसी एक्सीडेंट से या चोट लगने की वजह से वो ब्लड वेसल्स वहाँ से फट सकती है, इसकी वजह से भी हमारे ब्रेन के अंदर अंदर ही अंदर ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाती है। या फिर हम देखने को मिलता है कि हम कुछ मेडिसिन ऐसी लेते हैं, एंटीकोगुलेंट मेडिसिन या ब्लड थिनर मेडिसिन लेते हैं, उस वजह से भी ब्लड पतला होके वो बाहर निकल जाता है। इस कंडीशन को भी हम brain hemorrhagic stroke बोलते हैं। brain stroke का सेकंड मुख्य कारण है ischemic stroke. इसके अंदर क्या हो जाता है, ब्लड सप्लाई रुक जाती है आगे की, कोई ना कोई रुकावट की वजह से ब्लड सप्लाई आगे की रुक जाती है। ये ब्लड सप्लाई जब रुकती है तो इस कंडीशन से क्या होता है कि वहाँ का आगे का हिस्सा काम नहीं कर पाता। अब हम देखेंगे कि ये ब्लड सप्लाई आखिरकार रुक क्यों जाती है। तो इसके अंदर ब्लड वेसल्स के अंदर कोलेस्ट्रॉल के प्लग बन सकते हैं। ये प्लग क्या होते हैं, रुकावट पैदा कर देते हैं। दूसरा, या ये प्लग किसी शरीर के अंदर और कहीं बनते हैं और वहाँ से टूट के ट्रेवल करता हुआ ये हमारे ब्रेन की ब्लड वेसल्स तक पहुँच जाए, कहीं अटक जाए, तो उस कंडीशन से भी brain stroke हो जाता है। जब हमारे brain stroke होता है तो हमें देखने को मिलता है कि सडन हमारे सिर दर्द होता है, हेडेक होता है, या वोमिटिंग होती है, या डिजीनेस यानी चक्कर आना स्टार्ट हो जाता है, या बेहोश हो जाते हैं कई बार मरीज। और शरीर में हमें देखने को मिलता है कि उससे पैरालिसिस हो जाती है, उसकी मसल्स यानी लकवा मार जाता है, या तो कोई हाथ काम नहीं करेगा, या कोई शरीर का एक साइड का हिस्सा काम नहीं करेगा, या उसको बोलने और चलने में भी डिफ़िकल्टी होती है, और मोस्टली देखा जाता है उसका फेस भी टेढ़ा हो जाता है और उसे समझने में भी प्रॉब्लम आती है। brain stroke एक मेडिकल इमरजेंसी कंडीशन है, इसमें तुरंत मरीज को हॉस्पिटल ले जाया जाता है। तो ऐसे सिम्टम्स जब भी दिखाई दें तो तुरंत मरीज को हॉस्पिटल ज़रूर ले जाए। और हॉस्पिटल में ये फाइंड आउट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि इस्चेमिक brain stroke है या हेमरेजिक brain stroke है, यानी रुकावट की वजह से है या ब्लड वेसल्स फटने की वजह से है। इसके लिए डॉक्टर MRI या CT scan तुरंत करवाता है, क्योंकि दोनों का पहचानना बहुत ज़रूरी है, दोनों का ट्रीटमेंट अलग अलग होता है। यदि वो brain hemorrhage की वजह से हुआ है तो उसकी ब्लीडिंग को रोकने के लिए उसका ब्लड प्रेशर कम किया जाता है और जो ब्लड वेसल्स पिचकती हैं उनको भी रोका जाता है। और यदि उसको सीजर आते हैं, मिर्गी के झटके आ रहे हैं, तो उसको रोकने के लिए भी मेडिसिन दी जाती है। या अंदर ही जाके ब्लड इकट्ठा हो गया, एक हेमाटोमा बन गया, तो उसके लिए कई बार मेडिसिन से वो पिघलता नहीं है, तो उस कंडीशन में उसका ऑपरेशन भी करना पड़ता है। यदि ischemic stroke है उसकी वजह से हुआ है, तो यानी कोई प्लग या रुकावट बना है, तो कई बार क्या है कि हमारे पैर की जो आर्टरीज होती है उससे एक तार सा डाला जाता है और वहाँ तक पहुँचा जाता है और वहाँ एक बलून वहाँ से उस प्लग को हटाया जाता है और एक बलून लगाया जाता है, यानी एक कैथेटर डाला जाता है, जिसकी वजह से वहाँ आगे की ब्लड सप्लाई को सुचारू रूप से स्टार्ट कर सकें, इसके लिए वो डाला जाता है। और भी बहुत सारे प्रोसीजर हैं, जैसे क्लैपिंग और एम्बोलाइजेशन करना या prevent rupture of the aneurysm को रोकने के लिए कई सर्जरी करना। कई बार वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है, फट जाती है, तो उस कंडीशन में एक बाईपास सर्जरी भी की जाती है, यानी एक प्लास्टिक की ट्यूब डाल के वहाँ से आगे के हिस्से को ब्लड पहुँचाया जाता है। कई बार देखने को मिलता है कि फिजिकल एबनॉर्मलिटी मिलती है पेशेंट को ट्रीटमेंट के बाद भी चलने फिरने में, या उसको हाथ पैर में लकवा की शिकायत रह जाती है, तो इस कंडीशन में उसको फिजियोथेरेपिस्ट जो डॉक्टर होता है उसे थेरेपी देता है और उसे धीरे धीरे सुचारू रूप से उस हिस्से को काम करने के लिए प्रोत्साहित करता है। मैं हूं मिस्टर श्याम, एम्स हॉस्पिटल में। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।